तो नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं Maupzone यूट्यूब चैनल को। एंड इस वीडियो में क्या बात करने वाले हैं आप लोग थंबनेल पे देख चुके हैं। Bihar Board के 10th एंड 12th के जो भी बच्चे हैं उनको मैं बता देना चाहता हूँ, आप लोगों का जो मार्कशीट है Original Marksheet, आप लोगों को सबको पता है Original Marksheet कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो वो कब मिलना है और कैसे मिलेगा और उसका क्या रोल है, क्या यूज है, सभी कुछ बात करेंगे। तो वीडियो में पूरे बने रहना है, वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों में जिसको नहीं पता इसके बारे में। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर बेल आइकन के पास ऑल दबा दीजिएगा, ठीक है। जो मार्कशीट है 12th का मार्कशीट, रिजल्ट तो आ ही गया सभी का, जिनका कंपार्टमेंट देना वगैरह उनका अलग से बात कर दिया जाएगा। उन लोगों का क्या सिस्टम है, कंपार्टमेंट होगा भी या नहीं होगा, तो सभी कुछ अगले वीडियो में बता देंगे। लेकिन इसमें जो बात करने आए हैं सिर्फ उसी पे बात करेंगे, आपका मार्कशीट। तो मैंने एक वीडियो बनाया था, आप लोग भी देखे होंगे, शायद मेरे चैनल से अभी जुड़े हुए हैं तो आप लोग देखे होंगे, जिस पे आप लोग 1500 बच्चों ने देखा है ये वाला।
तो भाइयों ये रहा आपका Original Bihar Board का मार्कशीट, टेंथ ट्वेल्थ का सेम टू सेम रहता है, बाकी सब्जेक्ट।
तो आपने भी देखा होगा इस वीडियो को। तो I hope ये वीडियो आपने देखा होगा एंड, uh, नहीं देखा तो जाके देख लो, उसमें भी कुछ बताया मैंने। अभी मैं बात करता हूँ ये वाला क्यों ज़रूरी है एंड, uh, कब मिलेगा और क्या-क्या मिलेगा। तो यहाँ पर देखो, ये ज़रूरी इसलिए भी है कि आपका जब भी आप कॉलेज में एडमिशन टाइम तो इसका उतना ज़रूरी नहीं है, अगर आप एडमिशन लेने जा रहे हैं, जैसा कि पटना वुमेंस कॉलेज में अभी एडमिशन स्टार्ट हो चुका है। एडमिशन स्टार्ट कहने का मतलब उसका फॉर्म जो निकल चुका है एंड उसका फॉर्म अप्लाई हो रहा है। तो अगर आपने लड़की हैं तो आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो वहाँ पर बहुत सारे का मन में सवाल था, क्या मेरा जो हम लड़की हैं और यहाँ पर Original Marksheet नहीं है तो क्या एडमिशन हो जाएगा? तो सवाल का आंसर ये है, अगर लड़का है या लड़की है, आपका Original Marksheet हो या ना हो, इससे आपका फॉर्म भरने में कोई दिक्कत नहीं आएगा। आप जो रिजल्ट चेक किए थे, 10th वाले हो या 12th वाले हो, 10th वाले इंटर में एडमिशन लेंगे और 12th वाले ग्रेजुएशन में एडमिशन लेंगे। तो आप कहीं पे भी एडमिशन ले रहे हैं तो आपका जो रिजल्ट चेक किए थे उसका एक फ़ोटोकॉपी निकलवा लेना। आपके घर में प्रिंटर है तो खुद से निकाल लेना या फिर बाहर से निकलवा लेना साइबर कैफे जाके, तो उससे भी एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं आना है। लेकिन इसका इंपॉर्टेंस, इसका यूज कहाँ पर है ओरिजिनल वाले का, तो ये आप जब भी कॉलेज में वेरिफिकेशन करवाने जाएंगे, डीवी करवाने जाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो वहाँ पर ओरिजिनल ही मांगता है आपका, ये फोटोकॉपी काम नहीं चलेगा, जो अभी रिजल्ट वेबसाइट पे डाला गया है वो वाला काम नहीं चलेगा, तो वहाँ पर ओरिजिनल मांगता है। तो इसका यूज़ इस तरह से इंपॉर्टेंस आप लोग समझ गए होंगे। अभी हम लोग बात करते हैं ये कब तक आ जाना चाहिए और कब तक आएगा। मैं एक्सपेक्टेड बताऊंगा, मुझे डेट जो है ये Bihar Board की तरफ से अभी तक अनाउंस नहीं करा गया है, तो मैं एक्सपेक्टेड बताऊंगा, मतलब संभावना बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप अभी बिहार का स्थिति देखें तो लॉकडाउन चल रहा है एंड लॉकडाउन में अभी मैं उम्मीद करता हूँ कि 15 तक तारीख तक आपका लॉकडाउन है, ओके। तो इसको 30 तारीख तक बढ़ाया जा सकता है। अगर बढ़ा दिया जाएगा तो इस महीने में आपका नहीं आएगा।
और मेरी मानो तो ये जो है मई के महीने में आएगा ही नहीं, आप लोग 15 जुलाई के बाद ये वाले एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि आपका जो मार्कशीट है वो जारी मतलब हो गया है Bihar Board के पास, जो ये Original Marksheet है 2021 वाला वो है, वो कॉलेज में पहुंचना बाकी है। तो इसको जारी हो गया है, मतलब आपको जुलाई से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जुलाई में भी 15 तारीख के बाद से ही मिलना आपको स्टार्ट हो जाएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ तो आप लोग भी लॉजिक समझो इसके पीछे कि ऐसे इसलिए बोल रहा हूँ। अभी आप लोगों को पता है 15 मई तक सारा कुछ बंद है, स्कूल कॉलेज बंद है, और अगर लॉकडाउन बढ़ता है तो अभी सभी कुछ बंद ही रहेगा। अगर स्कूल कॉलेज बंद रहेगा तो आप लोग ये वाला मार्कशीट लाएंगे कहाँ से, नहीं ला पाएंगे। वो तो स्कूल ही कॉलेज में मिलेगा, आपके प्रिंसिपल साइन करेंगे तभी वो वैलिड होगा। विदाउट प्रिंसिपल के सिग्नेचर का ये Original Marksheet का कोई मान्य नहीं है, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो आप लोग को स्कूल कॉलेज बंद रहेगा, लॉकडाउन पीरियड है, और लॉकडाउन ख़त्म भी होता है उसके बाद भी आपका स्कूल कॉलेज खुलने में ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन आपका लग ही जाएगा, ठीक है। खुलने में 15 दिन लग जाएगा, लॉकडाउन तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन लॉकडाउन के बाद भी बहुत ज़्यादा लंबा इंतज़ार करना पड़ जाएगा कोचिंग स्कूल्स कॉलेज यूनिवर्सिटी खुलने में। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये वाला जो है अभी तक आ जाना चाहिए था, लेकिन आएगा कैसे, बीच में कोरोना आ गया तो सभी कुछ ठप पड़ा है। तो आप लोग भी समझते हैं कि सारा सिस्टम अभी मतलब जूझ रहा है कोरोना से, इसीलिए आपको वेट करना है, आप लोग ज़्यादा पैनिक ना करें। और आपका एडमिशन हो रहा है तो आप लोग वो फ़ोटोकॉपी वाले जो भी वेबसाइट पे आपका मार्कशीट दिया हुआ है उससे एडमिशन ले लें। आपका जहीं जहाँ भी मन आपका एडमिशन लेने का ज़रूर ले लें, बिहार में या बिहार से बाहर भी आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट करें, मैं उस पर अगली वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। आप लोग के कमेंट पे मैं अगली वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thank you for watching my video. अगली वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। पढ़ते रहिए ना आगे बढ़ते रहिए।